दोस्तों नमस्कार, Sameer Computer Gyan में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में MS Excel में Age Calculate करना सीखेंगे, डेट ऑफ बर्थ से कि Age Calculate कैसे करते हैं वो हम इस एक्सेल शीट में लाइव करके दिखाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को आप स्टेप बाय स्टेप पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम यहाँ एक्सेल शीट ओपन करके रखे हैं। हम सबसे पहले दो कॉलम सेलेक्ट करेंगे, हम यहाँ से मर्ज करेंगे। उसके बाद में हम यहाँ लिखेंगे Age Calculator, उसके बाद में हम यहाँ लिखेंगे नीचे डेट ऑफ बर्थ, फिर यहाँ नेक्स्ट कॉलम में लिखेंगे हम Age. उसके बाद में हम दोस्तों ये थोड़ा छोटा लग रहा है तो इसे हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इस तरह से। उसके बाद में दोस्तों हम यहाँ सिंपल सा यहाँ डेट डालेंगे, तो हम डेट डालते हैं। अब हम यहाँ डेट उसी तरह से डालेंगे जो आपके सिस्टम में लैपटॉप या जो भी Computer में जो आप यूज कर रहे हो। तो यहाँ राइट साइड में यहाँ देखेंगे डेट किस फॉर्मेट में आपका सिस्टम में लगा हुआ है, तो उसी फॉर्मेट में आप यहाँ डेट डालेंगे। तो मैं यहाँ डेट डाल रहा हूँ, कुछ इस तरह से शो होगा। तो मैं इसी तरह से 4-5 डेट ऑफ बर्थ डाल रहा हूँ। तो कुछ इस तरह से हम डेट ऑफ बर्थ यहाँ डाल दिए हैं। अब हम सबसे पहले तो यहाँ कलर सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे जाएंगे हम होम पेज में। होम पेज में यहाँ पे हम जो कलर लेना चाहें वो कलर सेट कर देते हैं, थोड़ा अच्छा दिखने के लिए कुछ इस तरह से दिखेगा। यहाँ हम फॉन्ट का कलर वाइट ले लेते हैं। उसके बाद में हम इसे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में इसका कलर भी हम चेंज कर देते हैं कुछ इस तरह से। उसके बाद में हम इसे जाएंगे बटन बॉर्डर में, यहाँ देखेंगे हम ऑल बॉर्डर कर देंगे, कुछ इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद में हम यहाँ देखेंगे दोस्तों, मैं ये Age Calculate करने के लिए ये फॉर्मेट बना लिया हूँ। अब मैं इस डेट ऑफ बर्थ में Age कैसे निकालूंगा ये आप देखेंगे। तो मैं यहाँ फार्मूला लगाने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे कर्सर ले जाऊंगा। उसके बाद में यहाँ मैं Age Calculate आज के डेट में उनका कितना Age हो रहा है, तो ये हम अभी डाल रहे हैं फार्मूला, यहाँ डाल रहे हैं हम इक्वल। अब हम यहाँ आगे डालेंगे डेटेड if, अब कोष्टक ओपन करेंगे। उसके बाद में हम यहाँ लेफ्ट साइड में जो डेट ऑफ बर्थ लिखे हैं इसे क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद में हम यहाँ कोमा डालेंगे। उसके बाद में हम लिखेंगे यहाँ टुडे। उसके बाद में हम कोष्टक ओपन करेंगे, कोष्टक क्लोज कर देंगे। उसके बाद में हम कोमा डालेंगे। फिर हम ईयर निकालने के लिए यहाँ डबल इन्वर्टेड कोमा ओपन करेंगे, यहाँ ईयर का वाई लिखेंगे, उसके बाद में डबल इन्वर्टेड कोमा बंद कर देंगे। उसके बाद में सिंपली कोष्टक क्लोज करेंगे कुछ इस तरह से। तो आप देख सकते हैं दोस्तों मैं किस तरह से इसका फार्मूला अप्लाई किया हूं। तो हम देखेंगे दोस्तों, यहाँ हम जैसे अभी इंटर करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आज के डेट में इस डेट ऑफ बर्थ का क्या Age निकलेगा। तो मैं यहाँ इंटर कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि आज के डेट में इस डेट ऑफ बर्थ का 32 Age निकल के सामने आ गया। तो इसी तरह से हम बाकी का भी निकाल लेंगे। तो हम यहाँ सिलेक्ट किए, सिलेक्ट करने के बाद में हम यहाँ से इसे पकड़ के नीचे ड्रैग कर देंगे कुछ इस तरह से। तो जितने भी यहाँ डेट ऑफ बर्थ हैं इनके Age Calculate होके निकल गया। तो इसे हम सेंटर में लेंगे, तो होम पेज में जाएंगे और यहाँ हम अलाइनमेंट सेंटर कर देंगे कुछ इस तरह से। तो दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। तो आप भी इसी तरह से Age Calculate कर सकते हैं, बिल्कुल ही आसान है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कमेंट करें, लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए वीडियो को सब्सक्राइब करें।